हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ स्वस्थ होंगे, अच्छे होंगे, मजे में होंगे और पॉजिटिव फील कर रहे होंगे। आपको हमेशा ही पॉजिटिव फील करना है क्योंकि एक पॉजिटिव आपकी लाइफ में सौ गुना पॉजिटिविटी अच्छा करता है, राइट? और आज की इस रीडिंग में हम देखेंगे आपके पर्सन की current feelings इस वक्त मॉर्निंग में आपके पर्सन आपके लिए क्या फील कर रहे हैं, क्या सोच रहे हैं, ठीक है? आपके पर्सन पे फोकस रहना है, आपको शफलिंग को भी देखना होता है। जेंडर स्पेसिफिक रीडिंग नहीं है और Timeless है। जब कभी आप इस रीडिंग तक पहुंचोगे आपके लिए उस टाइम रीडिंग रेजोनेट करेगी, ठीक है? उस टाइम का मैसेज आपके लिए निकल के आएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Personal Reading के लिए स्क्रीन पे दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हो, वहां पे आपको डिटेल्स मिल जाएगी कॉल कैसे बुक करने, ठीक है? इस वक्त लाइक कर दीजिए वीडियो को, लाइक करने से एनर्जीज एक्सचेंज हो जाती है। और अगर आप चाहो तो अपना विश कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो, बार बार लिखने से विश आपके लिए सच हो जाती है। गाइड करिए यूनिवर्स, मेरे व्यूअर्स के पर्सन की इस वक्त मॉर्निंग की फीलिंग्स बताएं मेरे व्यूअर्स के लिए, वो क्या फील कर रहे हैं इस वक्त, क्या फील कर रहे हैं मेरे व्यूअर्स के लिए, मॉर्निंग की फीलिंग्स बताएं। Page of pentacles, ace of wands, seven of cups, two of pentacles, eight of swords, high priestess, bottom में सिक्स ऑफ सोर्ड्स के एनर्जीज है। आपके पर्सन कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस, कर्क, वृश्चिक, मीन राशि, टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न, वृषभ, कन्या, मकर राशि, एरीज, लियो, सैजिटेरियस में सिंह, धनु राशि के हो सकते हैं, ठीक है। नंबर वन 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 आपको एंजल नंबर दिख रहा होगा, न्यू बिगिनिंग को शो करता है। वो न्यू बिगिनिंग किसी भी चीज में, ठीक है, आपका बिजनेस, आपका जॉब, आपका कोई नया अपॉर्चुनिटी आपके पास आ रहा है, आपका लव लाइफ, या तो कोई नया रिश्ता आपकी तरफ आ रहा है, किसी भी चीज में आपका न्यू बिगिनिंग हो सकता है बहुत जल्दी, ठीक है। कहीं से आप कहीं से आप फाइनेंस अट्रैक्ट करोगे, ट्रैवलिंग पे जाते हुए दिखाई दे रहे हो, ठीक है, आपको कहीं पे जाने का चांस मिल सकता है, कोई नई अपॉर्चुनिटी आपकी तरफ आते हुए दिखाई दे रही है, ठीक है। नंबर टू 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 आपको एंजल नंबर दिख रहा होगा जो कि मिसिंग एनर्जीज को शो करता है। मिसिंग एनर्जीज मतलब कि आपके पर्सन आपको बहुत याद कर रहे हैं, कुछ गुम गया है ये उसका मतलब नहीं होता है। किसी ने कमेंट किया था मिसिंग एनर्जीज मतलब क्या, मतलब कुछ गुम हो गया है, तो नहीं, गुम नहीं हुआ है, वो पर्सन आपको बहुत याद कर रहे हैं, ठीक है। अगर आपको एंजल नंबर टू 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 बार बार दिखाई दे रहा है तो आपके पर्सन आपको बहुत याद कर रहे हैं। नंबर सेवन एट टू वन six आपके आपके पर्सन का बर्थ डेट हो सकता है। फरवरी, जुलाई, अगस्त मंथ आप लोगों के लिए कुछ खास हो सकता है। हो सकता है कि फरवरी में, हो सकता है कि फरवरी में आपके पर्सन ने आपको प्रपोज किया था, आप दोनों का रिश्ता स्टार्ट हुआ था, या तो पहली बार आप दोनों एक दूसरे से मिले थे। अगस्त में किसी का बर्थडे हो सकता है, या तो अगस्त में आप लोग या तो अगस्त में आप लोग पहली बार मिले होंगे, ऐसा कुछ है, ठीक है।
ट्रू मैसेज दीजिए यूनिवर्स। मेरे व्यूअर्स के पर्सन की current feelings बताएं। Current feelings, okay, laziness, conciseness, schizophrenia, the burden, totality, healing. इस वक्त करंट में मेरे व्यूअर्स की फीलिंग्स क्या है इनके पर्सन के लिए? मेरे व्यूअर्स की current feelings बताएं। मेरे व्यूअर्स की current feelings, मेरे व्यूअर्स की current feelings इस वक्त क्या है इनके partner के लिए? यस, स्ट्रेस। आप बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में हो, ठीक है। आप इस पर्सन के अंदर बहुत ज़्यादा अटका हुआ महसूस करते हो, निकलने की कोशिश भी करते हो, इनको जैसे कि इग्नोर करना, इनसे बात नहीं करना, जैसे कि ये पर्सन आपको जितना रूड एनर्जीज देते हैं, जितना गुस्सा करते हैं, आपको खुद होकर अपने आप से दूर होने के लिए कहते हैं। बार बार आपको इरिटेट करना, बार बार आपको रिजेक्ट करना, आपके कॉल मैसेज को इग्नोर करना, ये सब कुछ ये पर्सन करते रहते हैं, जिस वजह से आपका स्ट्रेस बहुत ज्यादा बढ़ता है। लेकिन फिर भी आपके पर्सन आपके साथ ऐसा बिहेवियर करने के बावजूद भी आपको बस उन्हीं से बात करना होता है, उन्हीं के जैसे कि भले तू कुछ भी कर, कितनी भी इंसल्ट कर, लेकिन वही पर्सन चाहिए आपको। आपकी इस तरह की एनर्जीज है। आप इनका अगर लड़की हो तो आप हो सकता है कि ये पर्सन आपके ऊपर हाथ भी उठाते हैं, फिर भी आपको कोई फर्क नहीं पड़ता है। आपने जैसे कि अपने आप को इनके ऊपर कुर्बान कर दिया है, इस तरह की एनर्जीज है। आप इनसे आज भी इस वक्त भी स्ट्रेस आपका बढ़ा हुआ है, आपको इस पर्सन ने बहुत ज्यादा परेशान कर कर रख दिया है, नो कांटेक्ट में रखकर, ऑन एंड ऑफ देकर, बहुत दिन तक बातें नहीं कर कर block कर कर रख दिया है, अभी तक unblock नहीं किया है। पिछले एक दो महीनों से आप block हो, कुछ लोग एक दो हफ्तों से block है और कुछ लोगों को कल या परसों block कर दिया गया है। लेकिन फिर भी आपको लगता है कि क्यों ये पर्सन मेरे साथ ऐसा बिहेवियर करता है, छोटी छोटी बातों पे बेवजह मुझे block कर देता है। और जो कि अगर आप इनको किसी और अकाउंट से, किसी और नंबर से चेक करते हो तो आपको ये पर्सन देर रात तक ऑनलाइन दिखाई देते हैं। इस वजह से आपका स्ट्रेस बहुत बढ़ता है। हो सकता है कि कल रात भी आपने इनको देर रात तक स्टॉक किया है और आपको ये पर्सन देर रात तक ऑनलाइन दिखाई दिए हैं। फिर क्यों आपका दिल आपको कह रहा है कि ये पर्सन धोखा दे रहा है, फिर भी क्यों मुझे उसी के पास जाना है? बहुत अटके हुए हो आप इस पर्सन के अंदर और आप इस पर्सन से प्यार शेयर करना चाहते हो, चाहे जो हो जाए, लेकिन मुझे यही पर्सन चाहिए, इसी के साथ न्यू बिगिनिंग करनी है, इसके बिना मैं रह नहीं पाऊंगी, शायद जिंदगी में कभी आगे नहीं बढ़ पाऊंगी। और इसमें मेरी गलती क्या है? क्या मैंने सच्चा प्यार किया, ये मेरी गलती है? आप इस तरह से जैसे कि बहुत ज्यादा फंस चुके हो इस पर्सन के प्यार में। आपको इस रिश्ते को बैलेंस करना है जो कि अभी तक बैलेंस नहीं हो पा रहा है। जैसे कि आपके पर्सन आपको बहुत ज्यादा गलत समझते हैं, आप जो भी बोलते हो आपके पर्सन उसका उल्टा ही मतलब निकालते हैं और बेवजह से जैसे कि आपको और आपको बोलते रहते हैं कि तुझे तो यही चाहिए, तू तो मुझे मेरे परिवार से दूरी करना चाहती है। अगर आप लड़का भी हो तो, अगर आप लड़का हो लड़की हो जो हो, लेकिन आपके पर्सन को लगता है कि आप आपके पर्सन को जैसे कि आपके पर्सन आपको बोलते रहते हैं कि तू थर्ड पार्टीज को चाहती नहीं है, तुझे सिर्फ अपनी अपनी तुझे सिर्फ अपनी पड़ी रहती है, तुझे सिर्फ अपने बारे में सोचना है, तुझे ऐसा भी नहीं लगता है कि अगर मैं तेरी बातें सुनकर मेरे घर वालों के साथ गलत बिहेवियर करना स्टार्ट करता हूँ या तो उनको इग्नोर करना स्टार्ट करता हूँ, उनकी बातें नहीं मानता हूँ, तो उनको क्या लगेगा, मेरे माँ को, मेरे पापा को क्या लगेगा, या आपको ऐसा बोलकर दिखाते हैं। या तो तुझे इतना भी इतना भी पता नहीं कि अगर आपके पर्सन शादीशुदा है और अगर मैं उसे डिवोर्स दे देता हूँ क्योंकि मैंने प्यार किया है, मेरी गलती है कि मेरा माइंड डिस्ट्रैक्ट हुआ है, मेरे पर्सन का तो नहीं हुआ, वो तो मेरे पास ही है। कहते हैं कि मेरी बीवी, मेरी वाइफ ने तो मुझे चीट नहीं किया, मैंने उसे चीट किया है, क्या रीजन देकर मैं उसको अपने घर से निकालूं, कैसे उसको डिवोर्स दूं, गलती किसकी है, किसका माइंड डिस्ट्रैक्ट हुआ, मेरा, मैंने प्यार किया है किसी और को, उसकी सजा मैं उसको क्यों दूं। आपको एक करंट में ऐसा बोल रहे हैं, जो कि ये पर्सन पहले आपको क्या बोलते थे कि चाहे जो हो जाए, कितनी भी डिफिकल्टीज आए, लेकिन मैं इस थर्ड पार्टी के साथ नहीं रहने वाला हूँ, हम दोनों का कुछ मैच नहीं है, थॉट्स मैच नहीं होते, बहुत झगड़े होते हैं, मैं परेशान हो चुका उस पर्सन के साथ। पहले आपके पर्सन आपको ऐसा बोलते थे, तो करंट में आपको समझ में ही नहीं आ रहा है कि आखिर क्या इस रिश्ते का होना क्या है। इतना आपको करंट में इरिटेट कर रहे हैं आपके पर्सन, लेकिन फिर भी आपको ये पर्सन चाहिए और आपके पर्सन आपको ऐसे एनर्जीज दे रहे हैं। अगर करंट एनर्जीज की बात करूँ तो हो सकता है कि आप ऐसा कुछ देख पा रहे हो कि आपके पर्सन कहीं पे गए हैं, पिकनिक कुछ मना रहे हैं, या तो कहीं पे ट्रैवलिंग में है, या तो हो सकता है कि इनका ट्रांसफर हुआ है, इन्होंने अपने रहने की जगह ही चेंज कर दी है, इनका घर शिफ्ट हुआ है कहीं पे, कुछ है मूवमेंट नजर आ रहा है यहाँ पे जो कि आप देख पा रहे हो, ठीक है। तो आपके पर्सन, और या तो ये भी हो सकता है कि करंट में आपके पर्सन ट्रैवलिंग पे है जो कि अभी तक आपको पता नहीं है, कहीं पे गए हैं, या तो इनका प्लानिंग है, या तो इनका जॉब चेंज हो रहा है, जॉब जैसे कि इनका प्रमोशन हुआ है, इनका ट्रांसफर हो रहा है, या तो ये जहाँ पर रह रहे हैं वो प्लेस छोड़कर कहीं और रहने के लिए जा रहे हैं, या आपको बहुत जल्दी सुनाई देगा, ठीक है। ऐसी कुछ एनर्जीज है। आपके पर्सन करंट में आपसे डेफिनेटली बात करना चाहते हैं, या आपको या आपके साथ आज भी जिस तरह से आपकी जो फीलिंग्स है इनको लेकर प्यार शेयर करने की, आपके पर्सन की भी सेम फीलिंग्स है, ठीक है। करंट में आपके पर्सन आपको हंड्रेड परसेंट नया ऑफर करना चाहते हैं। शायद ये हो सकता है कि आपको ये बताना चाहते हैं कि ऐसा ऐसा कुछ काम है जो मेरा हुआ है और जिसको लेकर जैसे कि आपको कोई कमिटमेंट देना चाहते हैं, थोड़ा सा आपको इंतजार करवाना चाहते हैं, आपको कहना चाहते हैं कि आप आपके बारे में बहुत ज्यादा ओवर थिंकिंग कर रहे हैं, एक कंप्लीट आपके ऊपर स्टक है, दिल दिमाग सबकॉन्शियस माइंड सिर्फ आपके बारे में सोचता है, आपके साथ इस रिश्ते की न्यू बिगिनिंग करने के बारे में सोचता रहता है। लेकिन करंट में ये पर्सन को बहुत ज्यादा कंफ्यूजन हो रहा है। अगर आप देख पाओगे यहाँ पे हर एक कार्ड सिर्फ और सिर्फ कंफ्यूजन को शो कर रहा है।
स्किजोफ्रेनिया, इनकी मेंटालिटी खराब है, बहुत ज्यादा डिस्टर्ब है। ये दो लोगों में कंफ्यूज्ड है। अब ये दो लोग, एक आप और ये रोमांटिक थर्ड पार्टी हो सकती है, या तो इनकी मम्मी इनकी, या तो इनकी मम्मी और आप हो सकते हो, ठीक है। ये पर्सन ना तो मम्मी की बात सुन पा रहे हैं और ना उनकी बात को इग्नोर कर कर आपकी बात को संभाल पा रहे हैं। ये दो लोगों में बैलेंस नहीं कर पा रहे, ठीक है, और दोनों में ही इनकी जान बसी हुई है। दोनों में से किसी एक को भी छोड़ते तो ये पर्सन मर जाएँगे, ऐसा इनको लगता है, ठीक है। ऊपर से इनके ऊपर बर्डन बहुत ज्यादा है, आपके पास आना चाहेंगे, जितनी कदम आपकी ओर बढ़ाएँगे उससे सौ गुना ज्यादा इनको पीछे खींच लिया जाता है। इस वजह से आपके पर्सन को ये नहीं पता इनका ये कंफ्यूजन कब हटेगा, बर्डन कब कम होगा और ये कब ये आपके पास आने के लिए रेडी होंगे, कब ये इस रिश्ते को बैलेंस कर पाएँगे। आपको इस रिश्ते में बैलेंस लाना है, आपके पर्सन इस रिश्ते को करंट में बैलेंस कर पाने में अपने आप को बहुत ज्यादा मजबूर पा रहे हैं, नहीं कर पा रहे, कंफ्यूज्ड, क्या करूँ, चॉइसेस बहुत है, कोई है जो इनकी तरफ अट्रैक्ट हो रहा है, कोई नई अपॉर्चुनिटी इनकी जिंदगी में भी आ रही है, या तो ये हो सकता है कि इनको लग रहा है कि करंट में आपकी लाइफ में नई नई अपॉर्चुनिटीज आ रही है, आपका लुक चेंज हुआ है, आपकी तरफ नए ऑफर आते हुए दिखाई दे रहे हैं, इनके पास चॉइसेस है। ये हो सकता है कि करंट एनर्जीज में अगर ये आपको किसी और के साथ बैलेंस नहीं कर पा रहे हैं, जैसे कि थर्ड पार्टी जो है आपको अच्छे से पता है, तो ये अपने लिए किसी और को ढूँढने की कोशिश भी कर रहे हैं जो कि आपका ऑप्शन हो, जो कि आपकी जैसी खुशियाँ उनको दे, आपके जैसा प्यार उनको दे और जैसे कि ट्रू love करे। ये ट्रू love को करंट में ढूँढने की, ये करंट में ट्रू love को ढूँढने की कोशिश कर रहे हैं, ये भी हो सकता है, ठीक है, क्योंकि करंट एनर्जी में आपके पर्सन के पास चॉइसेस है और बैलेंस नहीं कर पाने की वजह से ये पर्सन किसी और में जैसे कि आपको ढूंढते हुए दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। इनको चाहे जितना ही कोशिश करते हैं लेकिन ये पर्सन नहीं भुला पाते आपके इस रिलेशनशिप में, आपके इस पा-, आपके पास्ट को, आपके प्यार को। इस पर्सन के दिमाग में बहुत ज्यादा वही बातें चलती रहती है और एक कंफ्यूज माइंडसेट में करंट में ऑफर करना है, बात करनी है, लेकिन चॉइसेस है तो उन चॉइसेस की तरफ कदम बढ़ाऊं कि आपकी तरफ कदम बढ़ाऊं, ये डिसीजन लेने में आपके पर्सन को करंट में प्रॉब्लम हो रही है। अब ये प्रॉब्लम का रीजन ये भी हो सकता है कि आपके पर्सन किसी और के अंदर इतने स्टक है, चांसेस बहुत स्ट्रांग है अपनी मम्मी के अंदर, अपनी मम्मी की बातें इनके दिमाग पर बहुत ज्यादा असर करती है, ठीक है। इनकी बातें जैसे कि अपनी फैमिली की जरूरतें याद दिलाना, और अगर आपके पर्सन आपको चूज करते हैं तो इनकी मम्मी के साथ या तो इनके घर वालों के साथ कितना बुरा हो सकता है। हो सकता है कि इनके घर वाले जैसे कि इनके रिलेटिव इनसे रिश्ता तोड़ दे, इनसे जैसे कि अब अच्छे से बात ना करे, इनकी रिस्पेक्ट जो कि दाव पर लग जाए, इनकी इज्जत समाज में चली जाए, ऐसी कुछ सिचुएशन बन सकती है जो कि आपके पर्सन के दिमाग में बार बार डाली जाती है अगर ये आपको अपनाते हैं तो।
मतलब कि हर साइड से नेगेटिव ही होगा अगर ये आपको अपनाएँगे। और आपके पर्सन के है जैसे कि इनको लगता है कि सच में जो इनके घर वाले कह रहे हैं वो सच हो सकता है, जो कि रियलिटी नहीं है। अगर आपके पर्सन को जरा सा अगर ये उनके अपोजिट जाकर सोचने की कोशिश करेंगे ना, तो जो इनके घर वाले इनको बता रहे हैं आपके खिलाफ नेगेटिव बातें, अगर ये आपको अपनाएँगे तो क्या कुछ गलत होगा, वैसा कुछ भी नहीं होने वाला है। ना तो इनकी इंसल्ट होगी, ना तो इनको कोई गलत गलत सलत कुछ बोलेगा। ऊपर से जो कि इनको जो डराया जा रहा है कि अगर आपके साथ शादी करेंगे तो शायद इनका मैरिड लाइफ भी कभी अच्छा नहीं रहेगा, क्योंकि आपके घर वाले और इनके, क्योंकि आप लोगों में कभी बनेगे ही नहीं, ठीक है। Love marriage टिकता नहीं है, ज्यादातर Love marriage अनसक्सेसफुल होते हैं। क्यों ऐसा करना, हमारे खानदान में किसी ने, हमारे खानदान में जैसे होता है ना Love marriage अलाउड ही नहीं है, देखा तेरी बहन ने किया था क्या हुआ उसके साथ, तेरे भाई ने किया था क्या हुआ उसके साथ, क्या तुझे भी वैसा करना है आपका हालात, अपना हालात, ये ऐसा सोच रहे हैं। लेकिन अगर ये आपके लिए स्ट्रेंथ लेंगे ना तो ऐसा कुछ नहीं होगा, ठीक है। करंट में आपके पर्सन इन नेगेटिव एनर्जी से निकलना चाहते हैं, करंट में आपके पर्सन इन लोगों को इग्नोर करना चाहते हैं, लेकिन ये कर नहीं पा रहे, ठीक है। इनको कंप्लीशन लाना है, लेकिन आपके पर्सन इस वक्त अपने दिल के इंट्यूशंस को फॉलो करते हुए दिखाई नहीं दे रहे, ठीक है। इनके दिल, इनका दिल इनको बार बार कह रहा है कि भले मैं इस वक्त कुछ नहीं कर पा रहा, लेकिन मैं बहुत जल्द तेरे पास आऊंगा, ठीक है। इनका कंफ्यूजन हट जाए, इनको थोड़ी सी क्लैरिटी मिल जाए, इनको जैसे कि इन लोगों से लड़ने की, इन लोगों के अपोजिट जाने की कॉन्फिडेंस इनके अंदर आ जाए, तब जाके आपके पर्सन इस लेजीनेस से बाहर निकलेंगे। तब तक ये बस सोचते रहेंगे कि क्या करूं, कैसे करूं, कैसे बात करूं, कैसे इस रिश्ते को ठीक करूं और कैसे मेरे पर्सन को मेरी जिंदगी में वापस लाऊं, क्या करूं। ये डिसीजन लेने के लिए इनको थोड़ा सा टाइम चाहिए, ठीक है। हंड्रेड परसेंट आपके पर्सन के सबकॉन्शियस में है कि इस रिश्ते को हील करना है। डेफिनेटली आपके इस रिलेशनशिप में जो भी गलत बातें हुई है, जो भी आप दोनों ने एक दूसरे को बोला है, आपके पर्सन ने आपको जो प्रोमिसेस किए हैं, आपके पर्सन डेफिनेटली उन प्रोमिसेस को निभाना चाहेंगे, लेकिन फ्यूचर में, ठीक है। हाई प्रीस्टेस का कार्ड है यहाँ पे। हो सकता है कि आपका दिल भी आपको करंट में कह रहा है कि पता नहीं क्यों मुझे ऐसा लगता है कि ये मेरे साथ शादी जरूर करेगा, थोड़ा सा लेट आ रहा है लेकिन आएगा जरूर और मुझे अपनाएगा जरूर। आपका दिल भी आपको ये कह रहा है और आपके पर्सन भी करंट में यही फील कर रहे हैं। भले करंट एनर्जीज में कंफ्यूजन है, आपसे बात करना चाहते हैं फिर भी नहीं कर रहे हैं, लेकिन इन्होंने जैसे कि सोच कर रखा है या आज नहीं लेकिन अगले, अगले दो दिन, अगले दो हफ्तों में आपसे डेफिनेटली बात करते हुए दिखाई दे रहे हैं, या आपके सामने कन्फेस करेंगे, आपके सामने अपना प्यार कन्फेस करेंगे। ये जैसे कि आपको श्योरिटी देने की कोशिश करेंगे, आपको जो प्रोमिसेस किया वो निभाने वाला हूँ, ऐसा कुछ बोलने की कोशिश करते हुए दिखाई दे रहे हैं अगले दो दिन दो हफ्तों में, ठीक है। करंट एनर्जीज में ये कंफ्यूज्ड है और किसी के कंट्रोल में होने की वजह से ये पर्सन आपसे बात नहीं कर रहे हैं, ठीक है। बिल्कुल भी हैप्पी नहीं है आपके बिना, बहुत सैड है इनको, जैसे कि अपने आप से, अपने जीवन से ही नफरत हो चुकी है।
और आपके जैसे चॉइसेस ढूंढे भी तो कितने कितने भी ढूंढे, इनको कोई मिलने वाला नहीं है। ये थक चुके हैं एक्चुअली जब से इस पर्सन ने आपको डिस्टेंस दिया है, तब से ये पर्सन जैसे कि नई नई चॉइसेस को आपको किसी और के साथ कंपेयर कर कर देख रहे हैं, किसी और के साथ प्यार करने की कोशिश कर कर देख चुके हैं, लेकिन इनको ना तो किसी और से प्यार हुआ और ना ही इनको आपके जैसा कोई ऑप्शन कभी मिला। इनको करंट में इस बात का बुरा भी लगता है कि क्या मैं सच में ऐसा कर भी सकता हूँ? मैं मेरे पर्सन को जिससे मैंने इतना प्यार किया था, मैं कैसे उसे किसी और के अंदर ढूंढ सकता हूँ? या अपने आप को इस बात के लिए बहुत ज्यादा गिल्टी भी मानते हैं, ठीक है। आप देख सकते हो इस पर्सन का फेस कंप्लीट उतरा हुआ है, जैसे कि रोने को आया है। करंट में आपके पर्सन इस वक्त बहुत ज्यादा जैसे कि अपने आंखों में आंसू लिए हुए आपके बारे में सोच रहे हैं और अपने आप को बहुत ज्यादा बंधा हुआ महसूस कर रहे हैं। इसी वजह से आप भी अपने आप को इस पर इस पर्सन के अंदर बंधा हुआ महसूस करते हो। उनका दिल आपके अंदर अटका हुआ है और आपका दिल इनके अंदर। इस वजह से आप दोनों की वाइब्रेशन जो कि सेम रहती है, ठीक है। आप भी इस रिलेशनशिप में बैलेंस चाहते हो, आपके पर्सन भी इस रिश्ते में सब कुछ ठीक करना चाहते हैं। बस करंट एनर्जीज में ये पर्सन इस वक्त आपको कुछ क्लैरिटी देने के लिए रेडी नहीं है, ठीक है। थोड़ा सा इंतजार करो, अगले दो दिन दो हफ्तों में इस पर्सन का आपको डेफिनेटली मैसेज आ रहा है, आप दोनों का बात डेफिनेटली होने वाला है, ठीक है। ये पर्सन आपकी जिंदगी से कभी जा ही नहीं सकते, क्योंकि जाने के बावजूद भी आज भी आपको पीछे मुड़कर देख रहे हैं। Not ready to give commitment. जैसे कि आपने रीडिंग को सुना तो आपको भी ये फील हुआ होगा कि ये पर्सन आपको कमिटमेंट देने के लिए करंट में रेडी नहीं है। मॉम वेरी केयरफुल, अब मैंने आपको बोला है ये पर्सन अपने मॉम के अंदर बहुत ज्यादा अटका हुआ महसूस करते हैं। इनकी मॉम बहुत ज्यादा केयर दिखाती है छोटी छोटी बातों पे, मतलब कि कुछ भी इनको करना होगा आपके पर्सन को, पहले इनकी मॉम में आगे जाती है, नहीं नहीं तू ऐसे कर, नहीं नहीं तू ऐसे कर, कुछ भी डिसीजन लेना है इनको अपनी मॉम को पूछ कर ही लेना पड़ता है, ठीक है। डोंट लाइक योर बिहेवियर. और हो सकता है कि आपके, आपको ये फील भी होता है कि इनकी मम्मी गलत करती है, आपके दिल से बद्दुआ भी निकलती है इनकी मम्मी के लिए कि ये जानबूझकर ऐसा करती है, जानबूझकर आपके पर्सन को आपसे दूर करती है, तो आपके दिल से उनके लिए बद्दुआ भी निकलती है। तो हो सकता है कि आप ऐसी बातें आपके पर्सन के जबान पर बोलकर भी दिखाते हो, तो आपके पर्सन को आपका वो बिहेवियर बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। उनको लगता है कि जितना प्यार वो अपनी मम्मी से करते हैं आपको भी करना चाहिए, आपको भी उनकी केयर होनी चाहिए, भले वो कैसे भी बिहेवियर करे आपके साथ। फियर, जैसे कि आपको डर लगता है इस पर्सन को खोने का, इस वजह से आप ऐसा बिहेवियर करते हो, लेकिन इनको कौन समझाएगा। रोमांटिक थर्ड पार्टी इंपॉर्टेंट ना हो। आपको लगता है कि इनके लिए जैसे कि अगर ये अपने मॉम की साइड से या फिर अगर रोमांटिक थर्ड पार्टी की साइड से कुछ बातें करने लगते हैं तो आपको लगता है कि आपके पर्सन को आप चाहिए नहीं, आपके पर्सन को अब वही लोग इंपॉर्टेंट है। और जैसे कि आपका मिसयूज हो चुका है, आपके साथ फिजिकल हो चुका है, बहुत बार हो चुका है, तो हो सकता है कि अब इसका दिल भर गया है मुझसे, इस वजह से ये पर्सन मेरे साथ ऐसा बिहेवियर करता है, आपको ऐसा लगता है, ठीक है। ट्रू love, लेकिन यूनिवर्स आपको करंट में कह रहे हैं कि ऐसा मत सोचो, आपके पर्सन सच्चे दिल से बहुत प्यार करते हैं। करंट में हो सकता है कि इनका कोई लॉस हुआ है फाइनेंस का, ठीक है, और हो सकता है कि आपका कुछ फायदा बहुत जल्दी होने वाला है।
Not ready to escape you. Current में आपके पर्सन आपको एस्केप करने के लिए रेडी नहीं है, इस वजह से जैसे कि मैंने बोला एक कंफ्यूज ही इतना है तो ये कैसे आपको इस वक्त एस्केप करेंगे या तो कैसे आपको कमिटमेंट देंगे, ठीक है। Wish completes which you want, आपकी जो भी विश है बहुत जल्दी कंप्लीट होने वाली है। जैसे कि मैंने आपको बोला है, आप जो सबसे सच्चे दिल से जो यूनिवर्स से करंट में मांग रहे हो आपको बहुत जल्दी मिलने वाला है। आपको रिलैक्स रहना है, कंफर्टेबल रहना है, ओवर थिंकिंग से बचना है, परेशानी से दूर रहो, किसी भी बात का ओवर टेंशन मत लो। Divine makes things better for you. Universe खुद आपके लिए सब कुछ सही करेगी बहुत जल्दी। प्रॉस्पेरिटी अट्रैक्ट करोगे आप अपनी जिंदगी में। फाइंड your purpose, अपने पर्पस की तरफ फोकस करो। एक्सट्रीमली पॉजिटिव, एक्सट्रीमली पॉजिटिव, आपको पॉजिटिव रहना है। आपके पर्सन भले ये सोच रहे हैं नेगेटिव, लेकिन ये अंदर से अपने सबकॉन्शियस से आपको लेके बहुत ज्यादा पॉजिटिव है। You sing song loudly in bedroom. देखिए, अगर आपको लगता है ना कि बहुत ज्यादा परेशान हूँ, कुछ भी अपने दिल की फीलिंग्स किसी को बता नहीं पा रहा हूँ या तो कुछ भी बोल नहीं पा रही हूँ, आप अपने बेडरूम में, अपने बाथरूम में जोर जोर से सॉन्ग गाना स्टार्ट करो। आपको या आपके पर्सन को जो भी सॉन्ग अच्छा लगता है, या तो आप दोनों का एक एक सॉन्ग आप जोर जोर से बेडरूम में या बाथरूम में गाना स्टार्ट करो। ऐसा आदत लगाओ, आप एक अलग सी खुशी महसूस करना स्टार्ट करोगे, अलग सी फीलिंग आने लगेगी। जैसे कि गुस्सा भी आपका दूर हो जाएगा, आपके पर्सन को लेकर जो ओवर थिंकिंग करते हो वो भी चली जाएगी और आपको एक अलग सी खुशी आप हर रोज महसूस करोगे। अगर आप देखोगे, अगर आप रोज इस तरह से करते हो, रोज ऐसे एक, एक भी गाना गाते हो ना, आप बहुत ज्यादा खुश रहना स्टार्ट करोगे, वो भी रोज, ठीक है। Heal yourself first. Universe आपको करंट में कह रहे हैं कि आपको इस वक्त अपने आप को हील करने की जरूरत है, ठीक है। खुद को पहले ठीक करो, खुद जो इतना स्ट्रेस में रहते हो अपना स्ट्रेस साइड में रखो और खुद खुश रहने की कोशिश करो। एंजल्स करंट में कह रहे हैं कि आपको इस वक्त हील होने की जरूरत है। ट्रू मैसेज दीजिए यूनिवर्स। इस वक्त मेरे व्यूअर्स के लिए गाइडेंस क्या है? करंट में मेरे व्यूअर्स के लिए गाइडेंस क्या है? इस वक्त मेरे व्यूअर्स के लिए गाइडेंस क्या है? गाइडेंस बताए क्या करना चाहिए मेरे व्यूअर्स को। किंग ऑफ पेंटाकल्स, अपने फाइनेंस की तरफ फोकस करो, अपने पर्सन के बारे में बिल्कुल भी नेगेटिव मत सोचो, ना ही अपने पर्सन के बारे में और ना ही उनके घर वालों के बारे में, ठीक है। गुस्सा आ रहा है तो गुस्से को कंट्रोल करो। अपने दिल में प्यार, जैसे कि पहला आपका प्यार था आपके पर्सन को लेकर, उस प्यार वाले वाइब्रेशंस को फिर से अपने अंदर लाने की कोशिश करो, तब आप इस टेन ऑफ सोर्ड्स वाले पेन से निकल पाओगे और जो भी आप इससे इस तरह से सैड रहते हो, इस सैड एनर्जी से, इस नेगेटिव एनर्जी से निकल पाओगे। आपका प्यार, आपका प्यार आपका है, आप पिछले जन्म से एक दूसरे के साथ हो और फिर से मिलोगे। सिक्स ऑफ कप्स है यहाँ पे, Reunion तो डेफिनेटली है। करंट में इस वक्त आपको अपने आप के ऊपर वर्क करना है, खुद को हील करना है, ठीक है।
आप इस वक्त बहुत ज्यादा डिस्टर्ब हो, तो इस एनर्जी से बाहर निकलो। एंजल्स करंट में आपको यही कह रहे हैं, ठीक है। तो यस, यही है रीडिंग आपके पर्सन की इस वक्त मॉर्निंग की फीलिंग्स आपके लिए। अगर रीडिंग रेजोनेट हुई, वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपको Personal Reading करानी है, स्क्रीन पे दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हो, वहां पे आपको डिटेल्स मिल जाएगी कॉल कैसे बुक करने हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।